वाली पचकाय डारी सब गेंदा
हेलो हेलो दोस्तों, गुड morning, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। तो दोस्तों अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े सात। तो यहाँ पर आप सभी को आज का दिखाते हैं मौसम। तो आज मौसम बहुत ही खराब हो चुका है। तो दोस्तों आज जो है एकदम बरसाती ठंड हो रही है, एकदम कोहरा बरस सा रहा है, जैसे कि पानी बरस बरस रहा हो वैसे ही कोहरा बरस रहा है। बहुत तेज ठंड हो गई है। तो आप सभी को दिखाते हैं। और दो तीन दिन से बिल्कुल भी मौसम नहीं खुल रहा है, एकदम से बादल छाए रहते हैं और कोहरा बहुत तेज पड़ता है सुबह के टाइम। तो इधर हम नहाकर आ गए हैं और बच्चों के कपड़े भी धुल लिए हैं साथ में। सूख तो बिल्कुल भी नहीं रहे हैं इस समय, पर धुल के डाल देते हैं, तीन चार दिन लग जाते हैं सूखने में। तो यहाँ पे बस कपड़े डाल दिए हैं सुखाने के लिए और उसके बाद बनाएंगे जाकर चाय। अभी हमारी चाय भी नहीं हुई है क्योंकि इस समय ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है, तो थोड़ा लेट लपेट ही काम होते हैं। तो बस जल्दी से नहा लिया है और सुबह नहा लेते हैं तो फिर पूरा दिन जो है आराम से तापते रहते हैं, कोई चिंता नहीं रहती। दोपहर में और ज़्यादा ठंड लगती है नहाने में, तो सुबह सुबह ही हम नहा लेते हैं। सुबह का काम करके बस जल्दी से नहा लेते हैं, उसके बाद में खाना पीना हमारा बनता है। और इधर बन रही है हमारी चाय। तो इधर आर्थर खा रहे हैं ब्रेड, जो कि इनके पापा भी ला, लाए हैं, क्योंकि सुबह के टाइम बच्चों को कुछ ना कुछ खाने के लिए होना चाहिए, तो इन्हें बहुत ज़्यादा भूख लगाती है सुबह के टाइम। रात काफ़ी बड़ी होती है तो बच्चों को सुबह उठते ही भूख लगाती है। तो इधर ये खा रहे हैं ब्रेड, इन्होंने चाय जो है ले ली है अपनी बड़ी मम्मी से। तो यहाँ पर जो है हमारी चाय अब बन रही है, तो बस इधर चाय बनाने लगे हैं। ठंड बहुत तेज लग रही थी क्योंकि अभी नहा कर आए हैं और आपने मौसम देखा ही है कि कितना ज़्यादा ख़राब हो चुका है और सर्दी बहुत ज़्यादा इस समय पड़ रही है गांव में। और इधर जो है चाय हमने बनने के लिए रख दी है, तो चाय हमारी बन चुकी है और उसके बाद में छान लेते हैं। तो सबसे पहले चाय पियेंगे, उसके बाद में हमारा खाना पीना बनेगा। और इधर कुकर में हमने आलू जो है नहाने के पहले ही रख दिए थे उबलने के लिए, क्योंकि आज जो है हमने शाम को ही आलू छील कर रख लिए थे, क्योंकि सुबह के टाइम बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है और जो है देर भी हो जाती है, तो शाम को ही छील के रख लेते हैं और सुबह जो है जल्दी से धुल के कुकर में रख दिए थे। तो उबल गए थे जब तक हमने नहाया था। तो सार्थक के पापा जो है देखे रहे थे, गैस जल रही थी हमारी, तो बच्चों को भी देख रहे थे यहाँ पे और हमारे आलू उबल रहे थे वो भी देख रहे थे। तो यहाँ पे जो है चाय और हमने भी चाय पी ली है, उसके बाद में बस खाना बनाने लगे हैं। तो कुछ ज़्यादा नहीं बना रहे हैं, पर आज जो है आलू कलहारेंगे क्योंकि आलू जो है हमने सुबह ही उबालने के लिए रख दिए थे नहाने के पहले तो आलू हमारे एकदम से तैयार है। तो आलू कलहार लेंगे और पराठे सेक लेंगे क्योंकि इस समय सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। आ, पराठे बना लेते हैं, मन होता है तो पूड़ियाँ भी बना लेते हैं। तो अब आज जो है पराठे ही बनाएँगे क्योंकि सार्थक के पापा बोले कि पराठे ही सेक लो रोज़ रोज़ हमें पूड़ियाँ नहीं अच्छी लगती हैं। तो हमने कहा चलो ठीक है। तो यहाँ पे आलू कलहार लेते हैं, फिर उसके बाद पराठे सेकेंगे। तो दोस्तों आप लोग भी आ जाइए गर्मा गर्म खाने के लिए, क्योंकि <laughs> इस सर्दियों के मौसम में ये जो नए वाले आलू होते हैं तो कलरे हुए आलू बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और हमारे यहाँ सभी लोग चाय के साथ भी खा लेते हैं, नाश्ता कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और इस समय ही अच्छे लगते हैं, गर्मियों में नहीं अच्छे लगते हैं। तो जब तक हमारे यहाँ नए आलू चलते हैं ना, तब तक जो है किसी किसी दिन आलू का ही नाश्ता हो जाता है सुबह के टाइम चाय के साथ। तो यहाँ पर जो है पराठे सेक दिए हैं और सार्थक भी चले गए हैं स्कूल और उनके पापा जो है भेज कर आ गए हैं उनको। तो यहाँ पे ये भी तैयार हो गए थे और खाना खा रहे हैं यहाँ पे बैठे और आर्थर भी अपने पापा के पास में बैठे हुए हैं, खा रहे हैं। तो उनको आलू बहुत ज़्यादा पसंद है आर्थर को तो हमने दे दिए थे, उनके लिए निकाल के रख दिए हैं। तो यहाँ पे हस्बैंड जी गर्मा गर्म खाते जा रहे थे और हम सेकते जा रहे थे और उसके बाद हमने भी खाना पीना जल्दी से खा लिया था और फिर जो है बर्तन साफ करने लगे हैं क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, काम निपट जाते हैं। ऐसा लगता है कि जल्दी जल्दी से काम हो जाए, उसके बाद में थोड़ा बहुत ताप लें आग जलाकर। बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही है इस समय। तो बर्तन जल्दी से धुल के उसके बाद लगाएंगे, झाड़ू भी अभी हमें लगानी है क्योंकि घर का काम जल्दी जल्दी कर लें और उसके बाद में ही जो है थोड़ा बहुत बैठ, बैठेंगे, तापेंगे जाकर। तो यहाँ पे झाड़ू हमारी लग रही है और झाड़ू हम सबसे लास्ट में ही लगाते हैं क्योंकि बर्तन जो पानी वाला काम जो भी है वो हो जाता है हमारा जब तक आर्थर खेलते रहते हैं और रोने लगते हैं तो फिर जो है इनका सोने का भी टाइम हो जाता है तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है बर्तन धुलने में, इनको लेकर बैठ जाओ ना तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है। और अभी इस समय आर्थर हमारे सो गए हैं तो पहले उनको सुला दिया था, फिर जल्दी से बर्तन धुल लिए थे, फिर लगाई थी झाड़ू बाद में। और अभी भी मौसम वैसा कि वैसा ही है जैसा कि सुबह था, तो अभी सुबह के साढ़े दस बज रहे हैं, वैसा ही मौसम है, बिल्कुल भी आज खुला नहीं है, ना ही धूप निकली हुई है। तो बहुत ज़्यादा मौसम जो है ख़राब है इस समय, पता ही नहीं चलता है कि सुबह है कि दोपहर है कि शाम है, टाइम देखो तभी ही पता चलता है। तो इतना ज़्यादा ठंड हो रही है। तो यहाँ पे जो है जल्दी से झाड़ू लगा लेते हैं, उसके बाद में सार्थक भी आ जाएँगे तो उनका भी काम वगैरह करवाना पड़ेगा हमें।
और हमारे सभी
सभी दोस्तों ने बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगा। आप लोग बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं तो सभी दोस्तों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और हमारी एक बहन है अनामिका बहन, तो उन्होंने कमेंट किया था कि आप चूल्हे पर खाना बनाया करो। तो चूल्हे पे बता दें कि चूल्हे पे नहीं हो पाता है क्योंकि इस समय हमारे यहाँ लकड़ियों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और चूल्हा भी एक है जो कि उस पर दीदी बनाती हैं खाना। और क्योंकि खाना बनाने का टाइम जो है एक ही होता है तो वो भी बनाती हैं सुबह के टाइम में हम भी, तो हम अपना गैस पे बना लेते हैं और वो चूल्हे पर बनाती हैं। दूसरा चूल्हा नहीं है तो चूल्हे पर जो है दीदी बनाती हैं खाना, तो इसीलिए हम नहीं बनाते। जब कभी हमारा अपना खुद का घर बन जाएगा ना तभी जाके भले चूल्हे पर बनाएँ, पर अभी नहीं हो पाता है। और कहीं जगह भी नहीं है कि हम चूल्हा रखें। घर तो काफ़ी बड़ा है पर जो है चूल्हा नहीं रखने के लिए जगह है क्योंकि पूरा खुला हुआ है, तो इसीलिए जो है चूल्हे पर नहीं बनाते हैं। जब हमारा खुद का घर बन जाएगा ना तभी चूल्हे पर बनाएँगे खाना पीना, तभी रखेंगे अपना चूल्हा। तो यहाँ पर जो है झाड़ू मारी लग गई है और आज हमने ये फूल वगैरह थे काफ़ी, मतलब इसकी जो है छटाई कर दी थी, बहुत ज़्यादा पूरे में फैल गया था, तो यहाँ पे जो है हमने इसको काट दिया था।
और
सबसे ज़्यादा टाइम हमें झाड़ू लगाने में ही लग जाता है क्योंकि दोपहर में ही मतलब सुबह के टाइम तो ऐसे ही जल्दी जल्दी लग जाती है, जो कि बिटिया लगाती है और वो तो ऐसे ही लगा लेती है जल्दी जल्दी। और दोपहर में हम एक तरफ से कोना कोना करके साफ करते हैं तो, तो इसीलिए हमें टाइम लग जाता है झाड़ू में, इसीलिए सबसे लास्ट में लगाते हैं सारा काम करके। तो झाड़ू हमारी रह जाती है, फिर आराम से एक तरफ से लगाते हैं झाड़ू, तो एकदम से हमारा घर जो है चमक जाता है झाड़ू लगाने के बाद में, बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। तो यहाँ पर मिल रहे हैं आप सभी से शाम के टाइम। तो शाम वाली भी हमारी झाड़ू लग गई थी और उसके बाद में खाना पीना की तैयारी हो गई थी हमारी। तो ये सुबह के जो हमने आलू कलहारे थे वही थोड़े बच गए थे, तो हमने थोड़ी सी मटर छीली है और दो टमाटर काटे हैं। तो यहाँ पे बस रसीली सब्जी छौंक दी है, थोड़े आलू बच गए थे तो वो भैंस के डाल दिए थे, सिर्फ खाने भर को किए थे। तो फिर हमने कहा चलो यहाँ पे आज पूड़ियाँ ही बना लेते हैं शाम के टाइम, सर्दी अभी भी वैसी की वैसी है। तो यहाँ पर जो है पहले पानी गर्म करने के लिए रख दिया है हमने पीने के लिए, क्योंकि इस समय हमारे यहाँ सभी लोग गर्म पानी ही पीते हैं, बच्चों को गर्म पानी भी देते हैं। तो हमने एक भगोना गर्म पानी कर लिया है, उसके बाद में पूड़ियाँ बेल के रख ली थी, बस सेकने को रह गई हैं, जल्दी से सेक लेते हैं। और उसके बाद में जो है सार्थक के पापा भी आ गए हैं दुकान से, तो वो भी बैठे हुए हैं खाने के लिए। गर्मा गर्म ही सेकते हैं जब आ जाते हैं, क्योंकि वैसे भी बर्तन धुलने के लिए काफ़ी टाइम हो हो ही जाता है तो फिर गर्मा गर्म ही सेंकते हैं। वो तो बोलते हैं कि बना के रख लिया करो, पर हम नहीं करते हैं, क्योंकि गरम गरम ही खाने में अच्छा लगता है। और खाना पीना जल्दी से हमारा हो गया था, उसके बाद में यहाँ पे धुलने लगे हैं बर्तन तो जल्दी से बर्तन धुल लेते हैं। उसके बाद में अपना वीडियो एडिट करेंगे। पहले तो आर्थर को सुलाएँगे, फिर उसके बाद में अपना वीडियो एडिट करेंगे और फिर जाके सोएँगे जाके। तो काफ़ी टाइम लग जाता है हमें वही रात के ग्यारह बज जाते हैं, वीडियो एडिटिंग करके ही सोते हैं। तो दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं तक, कल फिर मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, तब तक।